महिला विकास, स्वेम रोजगार, बहु उद्देश संस्ताद्वारा, हुड की श्वस्तित, डगे प्रोपर्टी में नागपुर मेगा ट्रेट फेर, हैंडलूम्स, हैंडीक्राफ्ट, शॉपिंग एक्सपो और अम्यूजमेंट पार्क का आयोजन किया गया है, जिसका जाइजा इन्वीसियन की टीम ने लिया, लोगडाउन के चलते पिछले कुछ महीनों से सारे कारोबार ठप पड़े है, जिसके चलते रोजगार को बढ़ावा देने के उद्देश से, महिला विकास वयम रोजगार बहुत देश्य संसादवारा हुडकेश वस्थित, धगे प्रॉपर्टी में नागपूर मेगा ट्रेट, फेर हैंडलूम हैंडिक्राफ्ट, शॉपिंग एक्सपो और अम्यूजमेंट पार्क का आयोजन किया गया है, जिसके चलते छोटे दु मेरे पास खादी शर्ट है, लखनवी कुल्ती है, गाउन है, और खादी कुल्ती लेडिस के आएंगी, जेन्स के लेडिस, शर्ट वगएरा अच्छे, और सिर्फ कम रेटों में हैं ऐसा नहीं कि बहुत महेंगे हैं, 200-200 रुपे के रेंज में हैं, बाकि लखनवी कलेक्शन बहुत अच्छा है मेरे पास, उसमें कुल्ती, साडी, सूट, सब कुछ आपको मिल जाएगा यहां पर, अब जाहत थोड़ी यही है कि अब कम से कम थोड़ा जो काम है वो अब चालू हुआ है, तो इस वज़े से हम लोग आए हुए हैं कि कम से कम लोग डॉन की वज़े से थोड़ा बहुत ही मनलब दिक्कत थी, अब थोड़ा काम चालू हो गया है, तो बहुत ही अच्छा महिसूस कर गए कि कुछ न कुछ काम चालू हो गया है, अब बहुत दिनों से कॉमन पब्लिक जो थी, नौ मैने से करीब घर पर बठा है, उनका सूर्स ओफ इंकम सभी ग्राग अभी भी अपसेट माइंडेड है, अभी तक लोग इतना इन्हें आवेर नहीं हुआ है, शायद पता नहीं है, लोग अभी ढर रहा है, लेकिन जैसे एक्सपेक्टेट सा वेसा अभी तो क्राउट नहीं है, अभी तो इनिशेल देज है बट जैसे टाइम जाएगा होफुली सभी कुछ हो जाएगा. लोग डाउन के कारण बहुत महीनों से लोग घरों में है, जिसके कारण उन्हें बोरियत हो रही थी, और उस बोरियत का निवारण करने के लिए या एक्सपो एक बहुत अच्छा माध्यम हो गया है, ऐसा खुद ग्रहकों का कहना है. लोग डाउन के करीब आट महीने बाद नापुर में एक मेलर की शुरुआत होई है, इस दारान हम अब वहाँ पे आये हैं, जानने के लिए कि ग्रहक किस तरीके से प्रतिसाद दे रहे हैं, उनको क्या लेना पसंद आ रहा है और विशिष्ट उनकी किस तरीके की रूची है तो हम जानते हैं कि उन्होंने क्या क्या चीजे यहां से लिए हैं और किस तरीके के उनको यहाँ पे इस सेफ्टी मेजर्स दिख रहे हैं लोग डाउन के आर्ट मतलब इधनर महीने के बाद यह सारी चीजे शुरू हुई है, तो आपका क्या प्रतिसाद रहे हैं? हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि इतने दिनों बाद हमें बहुत निकल के अच्छा लग रहा है। और हम साथ सब मिलके आए बहने और यह मेरे सासुमा है तो हम सब एंजॉय कर रहे और बहुत अच्छा लग रहा है लोगडाउन के बाद इतने दिनों बाद हमें बहार निकल के अच्छा लग रहा है यहां पर बहुत सारी ज्वैलरी की शॉप से साथी बहुत कपड़े की और ज्वेलरी भी है और चीकन वर के कपड़े है और साथ हमें मेपने कॉटन के कपड़े है हमें अच्छा लगा हमने एक कूर्टा खरीद आभी है यहां और ऐच्छा लगा हाँ बिल्कुल सेप्टी मेजर है क्योंकि हम आये तो हमको सैनिटाइजर दिया गया उसके बाद चेकिंग किया गया कि टेंपरेचर वगर कितना है इसलिए हाँ बहुत अच्छी सेप्टी है और बहुत अच्छा है राश भी नहीं है और बहुत अच्छा लग रहा है हाँ बिल्कुल हम तो जस्त दो दुकान से हम करी रहे हैं यहां च्वेलरी लिये वहां से यह जिस्ट टॉफ लिया ओके आए और आपको चीजे अच्छी लेगर आपने साथ में लेना भी शुरू कर रहा हम एंजाए और लेना भी चल रहे हैं तो आपको अच्छा कासा है आप बिल्कुल प्रॉफर है विल्कुल मस बहुत अच्छा महौल है तो देखा आप लोगों कि किस तरीके से यहां पे सभी अच्छा प्रतिसात दे रहे साथ ही कहा जा रहा है कि यहां पे सारी सेफ्टी मेजर्स का भी पालन की अचारा है शॉपिंग शॉपिंग बोलो तो यहा ऒधा कि अनि बच्चों के लिए किये है क्योंकि उनको बहुत मजा आ रहा है घर से बाहर आए तो इतने दिन बार इसलिए बहुत अच्छा लग रह है बहुत अच्छा है उसे अप्छी पिले ल क्या झालिशा प落गề तो बितने दिन और शे हैं ने झेहा यहां अक्रम हो द परबर हो रहा है बच्चों को भी तरफ धान दे रहें गाड़ है काफी सारे अच्छा लगा ज़रा नागपूर मेगा ट्रेट फेर हैंडलूम हैंडी क्राफ्ट शॉपिंग एक्सपो एंड अम्यूजमेंट पार्क का आयोजन महिला विकास वयम रोजगार बहुत देश संस् नागपूर के द्वारा नागपूर मेगा ट्रेट फेर का आयोजन किया गया है और इस संस्था की संचालक से हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं तो मैं सबसे पहले मैं आपसे यह जानना चाहती हूं कि यह कोरोना के बाल आपने यह सब कुद शुरू किया है तो आपको परमीशन के लिए हमने रिक्वस्ट की तो उन्होंने पर्मिशन दी है पर मिशन देने के बाद में उन्होंने बोला है कि जो भी कोड़नेंटी जो भी गाड्लेंस है वं पूरी ड्यान मैं रख्ते हुए आपको सब काम करना है। तो हमने सभी पूरी गाड्राइनर्स ड्यान मैं रख्ते हुए सेनिटाइजर मास् वगरे proud देते हूए अमने अम्मारा इंवेंटि चालू किया है इवेंट चालू करने का मकसद यह है कि हमारे जित्ते भी बाईबेने जो बेरोजगार बैटे थे नव मैने से उनकी हालत बहुत खराब थी तो हम ये चाहते हैं लोग भी पंटनल से ये इवेंट बहुता है… जहां पर हमें पर्मिशन जहां मिलती हैं उच जगे जैसे रेशंबाग हो गया और जैसे मानिशनगर हैं ऐसे हर जगे हम यह इवन्ट चालू करते हैं तो कोरोना के बार हमका आपनी शुल्चा तो प्रशासन ने किस तरीकी से इसमें भूमी का अदा है प्रशासन की में भूमी का है प्रशासन के विगर हम यह कामी नहीं कर सकते हैं प्रशासन ने हमें जैसे बोला है कि आप कचरे का बिल्कुल कहीं पे भी यह ना करें और जैसे प्रशासन चाहती है कि बहुत गर्दी ना हो कहीं पे भी हम उसका पूरा ध्यान में रखते हुई यह सब काम हमने अरेंज किया है तो आपकी एक्स्टो में कौन सी कौन सी दुकान है मैं हम यहां पर हर तरीके की दुकान है जैसे कपड़े से लेके खाने से लेके अमुजमेंट पार तक गर में रेकर भी लोग बहुत बोर हो गए थे और ऐसा लगता था कहीं तो भी अपना मा क्या है तो बहुत सारे मिल रहा है तो जिनकी दुकान है उनका कैसा पुलका भी बहुत अच्छा प्रसिसाद है हमने अच्छा ही मिल रहा है हम चाहते हैं कि मैम यह सब ऐसा चालू कर सकते हैं लेकिन जब गाडलाइंस आप अपनी द्यान में रखते हुए ये सब इवेंट चालू कर सकते हैं प्रशासन से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जहां जहां भी हमारे भाई बंद हैं उन्हें ये पर्मिशन देने की प्रशासन हमें सायता करें और हम जो भी प्रशासन के जो भी गाड़लें से उन नियमों का पालन करते हुए हमारे भाई बंद को भी इवेंट चालू करने का उसर प्रदान करें